अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। लगता है मुंह में पानी आ गया। तो ये है chicken pakora. तो चलते हैं किचन में और शुरू करते हैं। chicken हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। यहाँ पे हमारे पास सारी चीज़ें मौजूद हैं जो जो हमने इस chicken में यूज़ करनी है। तो देखते हैं और साथ साथ में हम चीज़ों के चीज़ों की डिटेल्स भी आपको बताते जाएंगे। यहाँ पे हमने chicken लिया है 800 ग्राम, छोटे छोटे टुकड़े इसके काट लिए हैं। टू एग इसमें हम शामिल करेंगे अभी। उसके बाद हम शामिल करेंगे vegetable salt one tea one teaspoon, या अगर आप ज़्यादा डालना चाहें तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। यहाँ पे हमने ब्लैक पेपर और कोरिएंडर लिया है, वो भी हमने साथ में शामिल कर दिया है। यहाँ पे हमारे पास मायोनीज है दो टेबल स्पून, ये भी आप साथ में ही शामिल कर दें। और उसके बाद हमने लिया है थ्री टेबल स्पून वाइट फ्लोर, जिसको हम मैदा भी कहते हैं, वो भी आप आप साथ में ही शामिल कर दें। अभी हम इसको वेल मिक्स करेंगे और ये बिल्कुल तैयार है। अभी हमने फ्राई पान चूल्हे के ऊपर चढ़ा दिया है। इसमें हमने ऑयल हमने डाल दिया है। अब ऑयल को हम थोड़ा गर्म करने के लिए छोड़ देंगे और उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे फ्राई करने के लिए। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हम बार बार मिलते रहें और नई नई recipe आपको मिलती रहें। तो चले शुरू करते हैं। एक चम्मच हमने लिया है, उस उस चम्मच की मदद से हमने इनकी छोटी छोटी टिक्कियाँ बनानी है और जो ऑयल में हमने फ्राई करना शुरू करनी है। तो अभी देखें ये फ्राई होना शुरू हो गया है। और याद रखें कि आंच चूल्हे की ज़्यादा तेज़ नहीं होनी चाहिए और ज़्यादा लो भी नहीं होनी चाहिए होनी चाहिए। ये मीडियम पे आप इसको फ्राई करेंगे, जिस तरह हम पकौड़े फ्राई करते हैं, और आराम आराम से इनको पलटें ताकि ये टूटेंगे नहीं। और ये recipe इतनी मज़ेदार और इतनी टेस्टी है, अगर घर में अचानक मेहमान आ जाएं तो आप ये 10 से 15 मिनट में तैयार कर सकते हैं। जी, और मैंने इन पकौड़ों के साथ एक बहुत ही मज़ेदार और भी चीज़ तैयार की हुई है, तो वो आगे देखते हैं। हमने लिए थे एक किलोग्राम छोटे छोटे आलू और उनको हमने उबाल लिया था, फुल उबाल लिया था, छिलका उतारने के बगैर हमने उबाले थे और उनको हमने हाफ पीस कर कर, कर दिए हैं। ये भी आप देखेंगे तो इनको हाफ हाफ हमने काट दिया है। तो अभी हमने वो जो chicken का ऑयल बचा था पकौड़ों वाला, वो हमने इस्तेमाल किया थोड़ा सा इसमें, और ये आलू कटे हुए हम इसमें डालेंगे। और जैसे ही हम इसमें डालेंगे, इसमें हम एक चुटकी नमक, एक चुटकी ब्लैक पेपर देंगे और साथ में हम देंगे इसमें कोपर। कोपर होता है जो सौंफ के पत्ते होते हैं सूखे हुए वो, और इनकी बहुत ही प्यारी खुशबू आती है। वो इस तरह के आलूओं में बहुत ही उनका अच्छा टेस्ट लगता है। तो अभी हम इसको तेज़ आंच पे हम इसको फ्राई करेंगे और जल्दी जल्दी ताकि इनका कलर चेंज हो जाए। और जब इसका कलर चेंज हो जाएगा, ये थोड़े से सूख भी जाएंगे और इस तरह लगेगा जैसे आपने ओवन में बेक किए हुए हैं और इनका बहुत ही अच्छा टेस्ट बनता है और जो इनकी रंगत भी, इनका कलर भी बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत नज़र आएगा आपको। ये देखें माशाल्लाह, ये भी हमारे पोटैटो तैयार हो चुके हैं और ये हमारी पूरी recipe तैयार है। मेहमान आ सकते हैं और इंतज़ार करें या ख़ुद खाएं। अल्लाह हाफिज़।